अगर मन में कुछ कर गुजरने की दृड़ इच्छा हो तो कुई भी काम मुश्किल नहीं होता ये पंक्तिया लोक निर्मान विभाग रुद्र प्रयाग में सहायक अभियंता के पद परतैनात अरजुन सिंग पावार पर स्टीक बैठती है अपनी नोकरी के साथ साथ पिछले 27 सालों से होड तोड मेहनत कर रहे बंजर और पत्रीली जमीन पर बागवानी कर रहे जो अब मेहनत का फल देने लगी है पावार की माने तो पहाड में वन संपदा जल संपदा और फल संपदा का इतना बड़ा भंडार होने के बावजूद भी लोग इसे पहचान नहीं रहे हैं पावार ने ध्रातल पर कार्य करने का मन मनाया और श्री नगर से 9 किलोमेटर दूर अपने फैथरे गाओं गहड में एक हेक्टेर नाप भूमी पर लीची, आवला, माल्टा, मोसमी, अनार, आम, पपिता, फलदार पोधों का रोपन किया बंजर और पत्रिली जमीन होने के बावजूद भी वे समय समय पर नहन्ने पोधी की निराई, गुडाई के साथ ही खाद पानी देते रहे तो उसे बेजान भूमी में रोपे गए पोधों में जान आने लगी है 27 साल बाद उनके बगीचे में 1200 से अधिक फलदार पेड ऐसे तनकर खड़े हैं, मानो पाहाड से रोजकार के लिए पलायन कर रहे युवाव को कह रहे हो कि लोट आओ अपने पाहाड में अधिया अधिया जमीन है और इस मुझ मैंने चतान काट करके धीरे धीरे उनको छोटी-छोटी शीडियों में बदल करके कुछ अपनी पैक्रिक जमीन थी कुछ और जमीन खागिद करके उसको मिलाया और बांड रिवाल करके इसमें मैंने अच्छे क्वालिटी के पेड हो जाता आधा हिंचे से भी कम पानी हो जाता है उसमी को मैंने मूव सोट से टेप करके द्वार और दिन का पानी हम टारेक परेड़ों में लगते हैं, रात के पानी को हम जो हैं, सुझे इस्टोर करके लगा देते हैं, तो प्रेडों को हम यह निकेन परकार हैं, उसको बचाया, लोजगार के लिए कम से कम हमारे पास है, जब हमने दिवाने बनाएं यह बोंड खेटों का किया तब तो चाली से पचास लेवर जो है तीन-चार मैंने काम करती थी इस पर हमने अपना इन्वेस्टमेंट किया अब बरतमान में मेंटिनेंज के लिए हमको छैसे साथ आदमी लगवर लगाता चाहिए जो गाहों के लोग लड़के और कभी नेपाली लेवर हमारे पास का चुले फिलाल बुलिटीन में इतना ही बाकी बने रही है चैन टीवी के साथ नमस्कार कोड़ द्वार द्वारे पर रहे सुबे के मुख्या त्रिवेन सिंग रावत लाढ़ धांग चिलर खाल मुटर मार का किया उधगाटन किसानों को किया रण वित्रण हर्ताली प्रदेश बने उत्राखंड पर मुख्य बंत्री ने जिताई चिंता सक्त कदम उठाने की कही बात हर्ताली राज्यों की लिष्ट में पहले पाईदान पर है उत्राखंड दोईवाला शुगरमिल में पराई सत्र का आगाज सीम त्रिवियन सिंग रावत ने किया शुबारम स्पीकर प्रेम चंदगरवाल विरह साथ ननी जील को बचाने के लिए राजभावन में सेमिनार का हुआ आयोजन राजपाल और सीम ने यूंडीपी और निएज के कामों के की तारीफ बोले सीम जनता हो रही है जाग रूप नस 74 मुहावदा घोटाला मामले में डाटा एंट्री ऑपरेटर आरपर कुमार गरिफतार किसानों की भूमी का बैक डेट में 143 करने के गंभीर आरोप बीकुसिंग से भी होई पूस्तार और काशीपुल पुलिस के हाथे चड़ा बाइक चोज गिरों के तीन आरोपियों के आगया गरिफतार चोरी की 11 गाडिया भीज़ा तो पुल्टिन की शुरुवात बड़ी ख़बर के साथ करेंगे आपको बता दें कि जेसी भी पलक्टने से एक बड़ा हास्ता चमॉली में हुआ है जहां पर मौके पर ही एक सक्स की मौत हो गई है आपको दादें कि जोशी मट के जंगरिया बैंड के पास कि ये पोरे घटना है जहां पर कि जेसी भी पलक्ट गई है और एक बड़ा हास्ता हुआ है जिसमें आपको दादें मौके पर ही एक सक्स की मौत होई है यह पूरा घटना आपको बता दें, चमोली जिले में हुई है, जोसी मट के जंगरिया बैंड के पास यह घटना घटी है, जहां पर एक जेसी भी पलट गई और जेसी भी पलटने से वहां मौजूद एक युवक की मौत हो गई है, जदनाक हाथा हुआ, आपको बता दें कि च जोसी मट के जंगरिया बैंड के पास यहां पर एक जेसी भी पलट गई और जेसी भी पलटने से वहां पर जो सक्स मौजूद था, उसकी मौके पर भी मौत हो गई है, चली आगे बढ़ते हैं और एक और बड़ी ख़बर का रुख करेंगे, बड़ी ख़बर आपको बताते की कोई बी नतीिजा नहीं निखला है लक्षर की सुगै के मामला था है, जिसमें की कोई भी नतीजा नहीं निकला है कि आपस में बैठक करके कोई हल निकाला जाए जिसमें प्रवंधन सामिल था जिसमें तरह से लाग पुलिस के साथ किसानों के साथ बातचीत किराई गई लेकिन ये बातचीत पूरी तरीके से बेनतीजा रही है तो आप को दाने कि शुगर मिल मामले में जो है ये पूरी लिश्ट थी किस मामले में कोई हल निकले जिसमें पुलिस बी शामिल थी जिसमें तैसलदार की मौजूदगी में किसानों के साथ बैठक की गई वही तरह बेनतीजा रही वजा क्या रही इसकी क्या कुछ रहा लब बलुवाब आज की बैठक का जी राजिव दर असल इसमे किसानों के दुआरा एक पूरो यानि कि पिछले सत्र में भी एक इसी प्रकार की बैठे कुई थी उसका कारण ये था कि जो बीज जो की एक प्रजाती होते गन्ने की उसके नंबर वाइज उसकी जानकारी दी जाती है वो मील प्रबंदन दुआरा ही किसानों को आवंटित किय जाता है लेकिन जब उस बीज की एक साल की उपच के दौरान जब फसल को काट करके उस मील प्रबंदन को कर विक्रए है तू ले जाया गया तो मील प्रबंदन ने ही उसे लेने से इंकार कर दिया इसी नाराजगी को लेकर किसानों ने धर्ना परदर्शन किया और इस परोत्री करने के एवज में मील प्रबंदन ने भी यूपी की किसानों से गन्ना क्रे करना शुरू कर दिया इसमें नाराजगी और जगा किसानों की बढ़ गई जी राजीव आप से जाना चाहेंगे ये बैठक में फिर बातचीत क्या हुई क्या और कहां बातचीत बिगड़ी क्योंकि कोशिश तो यही थी किसमें कोई बीच का रास्ता निकाल लिया जाए कोई हल निकाला जाए तो कहां चूप कर जी कहां पर बातचीत बेर नतीजा रही है जो प्रशासनिक मध्यस्तता थी उसके अनुरूबी महां के जो मैजिस्ट्रेट थे यानि के तैसिलदार थे और पुलिस प्रशासन की मौझूदगी में जो मील प्रबंदन थी उन्होंने किसानों के जो लिडर्शिप कर रहे नेका थे उनके साथ एक बैठक की ताकि इसमे कोई एक सारवजनिक आधार पर एक समझोता हो सके लेकिन मील घंटो इस वैठक के दोरा बाद भी कोई समझोता और कोई मिलब कोई ऐसा नतीजा निकल ही नहीं पाया जिससे के कोई मामला सुलज जाए और लेकिन उसमें उल्टा क्या हुआ कि मील प्रबंदन ने उस भीज क केटेगरी को स्विकार करने से फिर भी साफ साफ इंकार कर दिया इसमें पुलिस की मद्यस्ता और प्रशासन की मद्यस्ता दोनों तोर का जो मीडियेशन था वो भी काम नहीं आ पाया अब किसानों ने एक जो लोकल विधायक हैं उनके साथ मिल करके उनके समर्थन प्राप् जारी रखने की एक उन्होंने अपना ऐसा कारेकरम बनाया है जी राजीम चलते जलते हैं आखरी सवाल आप से अब बीच का कोई रास्ता निकलता हुआ दिखाई दे रहा है कोई कोई कोशिश और होगी बाचीत की आब यह बेनतीजा रही है तो इसके बाद अभी बाचीत क कोई उमीद नहीं है किसानों ने किसमें मिटिंग के बाद बेनतीजा रहा है जो भी कुछ किलिए तो किसानों ने एक इस्थाने विधाय के समर्थन प्राप्त करने के बाद जिसे दर्ना परदर्शन को यथावत रखने का ही जारी रखने का कारेकरम बनाया है इसमें अभी तक तो कोई ऐसी स्थिती नहीं है लेकिन फिर भी वो उन्होंने 24 गंटे का अल्टीमेटम किसानों ने जो मील प्रबंधन है उनको दिया है जी राजिव चलिए बहुत बहुत शुक्रिया धन्यवाद आपका इतवाम जानकाई देने के लिए इस पूरी ख़बर पर अपडेट देने के लिए आगे बढ़ते अंगली ख़बर कर रूख करेंगे सुवे के मुख्या त्रिविन सिंग रावत कोड़ द्वार दौरे पर रहे इस दौरान सीमने वन्मिभाग के कारिक्रम में शिरकत करेंगे सीमने लाल धांग चिलर खाल मोटर मार का चला नियास किया इसके रावा सीमने दीन दियाल उपाध्याय सहकारिता किसान कर लियान योजना के तहट किसानों को रिण वित्रित किया इस दौरान वन्मंत्री हरक्षिंग रावत भी वहां पर मौजूद रहे तो वन्मिभाग के कारिक्रम में शिरकत करने के लिए पहुँचे थे मुख्यमंत्री जहां पर आपको हता दें की लाल धांग चिलर के मार का शुभारम भी उनकी तरफ से किया गया कई विश्यों को लेकर के उन्होंने बाचीत की और ये भी कहा गया कि किस तरीके से परेट उसका शुभारम भी किया गया और कहा ये गया किस मार के बहतर होने से परेटन में भी इदाफा मिलेगा तो वन्मिभाग के कारिक्रम में शामिल होने पहुचे थे मुख्यमंत्री जहां पर लाल ढांग चेलनर ख्याल मार्ग का उन्होंने सिलान न्यास किया साथी किसानों को रिण वित्रिण भी किया गया मुख्यमंत्री त्रिवें सिंग रावत की तरफ से कि इधर दोईवाला शुगर मिल का दोःजार सतर आठारा का पिराई सतर का अगाज हो गया है दोईवाला में सतर का शभारम किया इस दुरान प्रेशल अन तर्फ के आरंग होने के साथ ही किसान अपना गंना चीनी मिल कोभ दे साखेंगे हाला कि आपको यह भी बता दें कि अभी तक गंन्य गंने का मूल्ली निर्धारन का काम पूरा नहीं हुआ है इसको लेकर के लोगों के मन में सवाल है लोगों के मन में इधर दून में नानी जील को संदक्षित करने के संबंद में राजभावन में सेमिनार का अज़न किया गया जिसमें राज जपाल केकेपॉल और मुख्यमंत्री त्रिवेन सिंग रावत में शिर्क पत्री उत्राखन सरकार के साथ UNDP और अनाये जैसी संस्थाएं नानी जील को बचाने के लिए काम कर रहा है। कि अज़न के लिए जुर्वारे जुर्वारे जुद्रों के साथ ही इसके साथ ही त्रिवे फूर दिया है। हमाई साथ जुर चुके हैं हरीश खनेड़ा हमाई समवाजता जानकारी के साथ हरीश एक प्रयास है नियनी जील को और बहतर करने का उसको संरक्षित करने का क्या कुछ खास बातें निकल करके आई आज की जो समिनार आयजुत किया गया उसमें बिल्कुल देखी बिल्कुल मैं आपको बताना चाहूंगा कि जिस तरह से आज राजगहोन में मुखमंत्री और महामाई राजजपाल के द्वारे कारेशालव यहां पर की जाई है तो रान तमाम बैज्याने के स्कारिकरम में रहे हैं और मैं खास ये रहा कि जिस तरह से जो उपन बैज्या मां रे और मैंने भीर हैं उसको रखरकाओं उसको पुना जिवित की तरह से किया जाएं उसको रेकर के करके जीरे हैं और मुद्दा के जीरे हैं उनको लेकर की जे जूर पानी पीने को मिले और जो वाटर है वो जील में बना रहे हैं इसको लेकर के भी जो बैजनिक हैं उन्हें अपने गाई दी है सरकार के सामने रखी हैं अपनी बात रखी हैं इसको लेकर किये मुख्यमंतरी ने उन्हें ये भी कहा कि अगर उनके पाद कोई अत्रिक्त विकल्प है तो वो भी साज़ा कर सकते हैं सरकार के साथ ताकि सरकार और करम उठा सके हैं कि मुख्यमंतरी ने कहा कि एक पहार जो हिल डेफलेमेंट है उसको बढ़ाने के लिए भी एक यहां पर एक समिती बनाई जाएगी जिसमें कि जो पहार से जो जुड़ी भी चीज़यां हैं खास वर जो नदियां हैं को कैसे स्रेक्शन के अजैस को लेकर कि चौटागी गई जी एक सी आफसे और जाना चाहेंगे कि अब आगे किस तरीके से नैनी जहील को लेकर के क्या कोई कारिकरम चलाया जाएगा और किस तरीके से लोगों को उससे जोड़ा जाया इस पर भी चर्चा हुई गया निशित अब देखी काफी प्रज़डन इस तल माना जाता है नैनी जाल को हर साल आट लाग से ज़्यादा वाहाँ पहुत हैं नैनी जाल का पिजार करने के लिए तो इसको लेकर करके सरकार काफी गंबीज है इसको लेकर के लगाता जिस तरह से कारिकरम किया जा रहा है और किस तरह से उनका डेबल्ब किया जाए किस तरह से उनको बड़ाया जाए ताकि परियाट अधिक सब्सक्राइब यहां पहुंचे और जो लोग यहां को उते हैं उनको भी कोई दिखते नहों कि उनको भी बहतार पानी मिल सके और जो जीर है वो बनी रहे इसको लेकर कर जा क प्लाइशन तुम पर करेंगे खास्तों काम रिष्पना की बात करेंगे यहां पर भी उनने का कि हम आने वादे समय में पुलिस और जो एंपुसी हैं तुमाम आर्मी के जो लोग है उनके साथ में जो करके विक्षार उपन करेंगे और जो नदी है वो उसको फिर से सुचार हो सके तवाम ऐसी नदियां है जो आज यह विलूप के कावार पर उसको लेकर के सरकार काफी गंभीर है जी चले बहुत बहुत शुक्रिया धन्यवाद आपका इतवाम जानकाई देने के लिए इस पूरी ख़ब पर अपडेट देने के लिए तो ऐसा घूमा की मौएने पर महाभारत ही चड़ देए इसी पर देखे हमारी यह रिपोर्ट देखे हम लोग पूरी ता से मुस्ताइद हैं जो हमारा साथ तारिक से विधान साव सत्रियां आउत हो रहा है और मुझे लगता है इससे पहले में लोग देरादुन में बैठे दे वहां मोटी मोटी आमने बाचीत की थी अपने इस विधान साव सत्र को कर पाएँ तो उत्राखंड स्पीकर प्रेम चंद्र अगरवाल पूरी तरह से भरोसा दिला रहे हैं कि 7 दिसंबर से गैन सैड में शुरू होने वाले शीत कालीन सत्र में कहीं कोई कमी नहीं आने दी जाएगी विधान सभा ध्यक्ष को न सिर्फ पूरा भरोसा है बलकि यकीम भी है कि अगर कोई पहाड से चुनोती सत्र के दौरान सामने आ भी गई तो उसे डबल इंजन सरकार एक जटके में दूर करने का माददा रखती है यानि स्पीकर के इस भरोसे भरे बयान को सुन कर ये अंदाजा लगाया ही जा सकता है कि भले ही दिसंबर में सर्दी अपने पूरे चरम पर हो भले ही पहाड पर और कपा देने वाली सर्दी भरी हवाएं संसं करते हुए चलने लगें भले ही उत्राखंड के पहाड दिसंबर में बर्फ की सफेज चादर में पूरी तरह ढग जाएं मगर सरकार अपने स्टैंड पर कायम रहें राजी सरकार की ओर से अगर गैंड सैंड में शीत कालीन सत्र की तारीखों का एलान हो गया है तो अब त्रिवेजन सरकार दून की सियासी चकाच्योंत से दूर पहाड की पकडंडियों को पार करती हुई सीधे सपनों की इमारत में सत्र को आहुत करने के लिए पहुँचेगी शुक्रवार को स्पीकर प्रेमचंद अगरवाल और सुवे के संसदी कार्यमंत्री प्रकाशपंत सरकारी अमले के साथ गैर सैंड पहुँचे और पहाडों के बीचों बीच खड़ी सपनों की इमारत का मुआयना कर वहां की कम्यों को वक्त रहते पूरा करने के संबंदित अधिकारियों को निर्देश देकर ये जता दिया कि अब राज्य की भाजपा सरकार सत्र के लिए यहां आने को पूरी तरह से तयार है खैद सरकार की ओर से जिस तरह की तयारिया की जा रही है वो सरानी है मगर सियासत के स्क्य का दूसरा पहलू ये भी है कि विपक्ष इस किस्टे को खत्म ही नहीं करना चाहता शायद ये उत्राखंट सियासत की रीत ही रही है कि जो भी सियासी दल विपक्ष के पाले में पात साल बैठता है वो गैर सेंड को जनभावनाओं के तराजू में रखने के बजाए उसे राजनीतिक फुटबॉल मान बैठता है और उसे किक मार गोल करने की फिराक में रहता है जब किसी जमाने में विपक्ष के पाले में कमल धारी विराजमान हुआ करते थे ये भी गैर सेंड को पूरी तरह से सियासी फुटबॉल बना डाला था चुकि अब ये विपक्ष में भाजपा नहीं बलकि कॉंग्रेस विराजमान है तो इस परंपरा को पंजाधारी ही आगे बढ़ा रहे हैं जब से गैर सेंड में शीत कालिन सत्र की तारीखों की मुनादी हुई है तब से लेकर अभी तक कॉंग्रेसी सिर्फ और सिर्फ बयान बम के जरिये नौंबर महीले में सियासत को ही गर्म करने में लगे हैं जिस तरह से शीत कालिन सत्र से पहले सियासी संग्राम छिडा हुआ है उसे देख कर अंदाजा लगाये जा सकता है कि सत्र के दौरान गैर्सेंड पूरी तरह से घर्म रहने वाला है अरीश खनेराज जैन टीवी दैरादू इस मामले में कॉंग्रेसियों का क्या कुछ कहना है वो जराब आपको सुनाते है कि देखे वेरात्व सीधा सीधा इनको कहना है कि गैर्सेंड के मुद्धे पर भारते जन्ता पार्टी ने राज्य बनाते समय एक पाप किया था कि राजदानी घोषित ने थी आज उस पाप को प्रयास्चित करने का मौका है क्योंकि हरी श्रावाजी ने जिस तरह वहां इंफ्राइस्ट्रक्चर डवलप करके विधान भवन विधानतवा कारले के लिए विदायकों के निवास के लिए कर्मचारियों के लिए पुरा धाचा का ब्यवस्ता ठीक कर दि सका है , तो तब तो इनके दोरे का जाने में लेकिन उन्होंने तो मिस्टव इंकी नियत सांप नज़रारी, इन्होंने जानभूच करके य उत्राखन जब विश्व क के सरकार थी उत्रा आपने पूरा इंसव बना और कर दिया मन्तरियों के निवास बना दिया हैली पेट बना दिया बहुत सी चीजें वहां पर गेस्ट आउसेज बना दिये अब क्योंकि सरकार उनकी आई है हमें जंता ने विबक्स में बैटने का मुका दिया है जिम्मेदारी भाजपा की है और हमने तब भी कहा था हम आज भी कह रहें कि हमारा इरादा बहुत इस प्र के नेताओं से भाजपा के मुख्यमंत्री तिवेंदर सिंह रावाजी से क्यार रावजी यह मॉका है की produced 2001 की पहली अंतरिम सरकार की बनी थी अभी उत्तरप्रदेस प्र सरकार थी competitive mister में आपकी शरकारес इसलियल में इंटधि आपकी शरकारित एर आजभी कि 143 कराने में एहम भूमकानी भाई थी बताय जा रहा है कि साइटी जल्द ही फरार चल रहे जश्कुर तहसीर के किसान दिलबाग सिंग और रमिश को भी गिरफतार कर सकी है शाहिद खान हमाई साथ जोड़ चुके हैं शाहिद खान आप से जाना चाहेंगे आप सुन पारें अब यह मान के चलें कि अब धिरे-धिरे और भी कई करिफतारियां होंगी क्योंकि एक तरफ पोस्ताज भी चल रही है लगाता है डिपी सिंग से और इसके यह डाटा एंट्री ऑपरेटर था इसके पूर जो आप लागाता के वन पोर्तिक भी जो है जी शाहिद सुन पारें आप शाहिद आपको आवाज मिल रही है चल लगता है आज शाहिद से हमारा संपर्क तूट गया है तो आपको पताते देते हैं कि एनस 74 भूमी मुहाफजा खोटाले मामले में अरपन की गिरफ्तारी हुई है शरेंडर किया अरपन ने और वहां से भी अब काफी जानकारी साइटी को मिलेगी और इसको लेकर कि अब लगाता आपको बता दें कि कल सही फूसता चल रही है डिपी सिंग से भी और अरपन की के सरेंडर करने के बाद कई सारी चीजों की स्थितियां इस पूरे घोटाले में आदने वाले दिनों में जल से जल ही वह स्थिती साफ हो सकती है तो आपको बता दें कि काशिपूर तहसील में यह सरेंडर हुआ है शाहिद दुबारा माय साथ जोड़ चुके हैं शा शाहिए सुन पा रहे हैं आप शाहिद आपको आवाज मिल रही है अच्छे लगता कुछ टक्निकी दिक्क्त है बहुत बहुत शुक्रिया धन्यवाद हमसे बात चीट करने के लिए आगे बढ़ते हैं अगली खबर का रुक करते हैं और इसी मामले से जूरी खबर का रुक क चली पोलिस अतिकारियों के मताविक फूस्ताष में एनेच मुहाबजा घोटाले से संब्मदित कई साक्ष और दस्तावेज मिलने की संभावना है आपको बता दें यहाँ पर कि भुधवार को एनेच मुहाबजा घोटाले मामले में फरार चल्राइड डिपी सिंग ने सस् घोटार जेर की रात सुष्षीलाति यह इसकार भरती कराया गया राईवार को सिड्कुल्स चौकी प्रभारी केजी मत्पाल के नेत्तुम्हें पुलिस डिपी संग को शुचलातियों को सुचीलाति आपए पहर अचिक ardhomen दरसल गुरुवार के दिन ये खबर आई थी कि डीपे सिंग ने SSP कारयाले पहुँच करके आपने समर्पढ़ कर दिया लुकाउट जिस आरोपी के खिलाफ जारी हुआ था वही मुख्या आरोपी नाटकी धंग से काईक SSP कारयाले पहुँच गया और आपने समर्पढ़ कर दिया इस रिपोर्ट के जरीए आप जानिये कि डीपे सिंग के अलावा कितने ही इस खेल के खिलाड़ी अब तक सलाखों के पीछे पहुँच चुके हैं एने चोहतर कथिद घोटाला मामले में SIT से लुका चुपी का खेल खेलने और जांच अधिकारियों की आँखों में महीनों धूल जोकने के बाद आखिरकार नाटकी अंदास में गुरवार को मुख्या आरोपी डीपे सिंग SSP आफिस पहुँचा तो सभी की आखे खुली की खुली रह गई मुख्या आरोपी रहे डीपे सिंग के खलाब लुकाउट नोटिस जारी होने के बाद भी जब खाकी और जांच अधिकारी घुटनों के बाल आ गए तो मीध ही छोड़े जाने लगी कि शायद ही ये शातिर फरिंधा सलाखों के पीछे पहुँच सके मगर जिस तरह से नाट के अंदाज में डीपे सिंग SSP आफिस पहुचा तो हर कोई हैरान रागया हाला कि इससे पहले 6 नौबर को भी लंबी लड़ाए और जदो जहद के बाद इस खेल के आर्थ शातिर खिलाणियों के खिलाब खानोन शिकन जाकस रुद्वपुर की सीजियम यानि चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रीट कोट में पेश किया गया था यकिनन कहा जा सकता है कि अनच 74 मामले में ये अभी तक की सबसे बड़ी कारवाई हैं अभी तक इस मुद्दे में कितने ही खुमाओदार मोडाए हैं ये आपको आगे बताएंगे लेकिन सबसे पहले आप ये जान ले कि किन किन शात्रों की आभी तक पेशी हो चुकी है इस लिस्ट में सबसे पहला नाम है निलंबित S.D.M. भगत सिंक फोनिया का दूसरे नंबर पर है अनिल कुमार, संग्रामीन, निलंबित तीसरे नंबर पर है मदन मोहन पडलिया, प्रभारी तहसिलदार, काशिपूर चौथे नंबर पर है भोले लाल, रिटार प्रभारी तहसिलदार, काशिपूर पाचवे नंबर पर है राम समुझ, अनुसेवक तहसिलदार, जस्पूर चटवे नमबर पर जुशान सिद्की, स्टॉंप वैडर, काशिपुर साथवे नमबर पर हैं ओम प्रकाश, किसान गढ़ी नेगी और आठवे नमबर पर हैं चरण सिंग, किसान जस्पुर वहीं मुख्या अभियुक्त डीपी सिंग की तलाश में जगह जगह दविश दी जा रही थी आपको ये भी बता दे, मुख्या अभियुक्त डीपी सिंग की तलाश में लुकाउट नोटिस भी जारी किया जा चुका था मगर क्या मजाल कि डीपी सिंग किसी के हाथ दे चड़ सका फैर इससे तरह गर बात करें तो तहसिल बासपुर, रुदरपुर, घदरपुर, किछा और सितार गंज के संदिक्द प्रकरणों की जांच प्रशलित है यकिनन जब से इस मामले ने सुबे की सियासत में एंट्री ली है, तब से लेकर अभी तक ना जाने कितनी ही बार, डबल धमाल के जरीए सियासत में विस्फोट हुए हैं एक यही मुदा रहा है, जिस पर डबल इंजिन की त्रिवेंद्र सरकार के गले की भास बना हुआ है, ना निगलते बनता है और ना ही उगलते हाला कि जिस पक्त बीजोपी सरकार ने एनट 74 मामले में सीबियाई जांच की बात कही और उसके बाद इंद्रिया मंत्री नितिन गटकरी के पत्र में सीबियाई जांच नहीं कराने की नसीहत दी गई, तब से लेकर अभी तक कॉंग्रेसियों ने भी इस मुद्दे पर दा शामिल है, खेर इस खेल के आठ शातिर खिलाडियों की तो पेशी होकर उन्हें सलाखों के पीछे पहुचाया जा चुका है, और मुख्य आरूपी ने गुरुबार को सरेंडर कर इस लुका छुपी के खेल पर विराम लगा दिया, मगर सवाल ये खड़े हो रहे हैं कि इस खेल की प्लानिंग करने और इस खेल को खेलने वाले मस्टर माइन या फिर आप कहे लिजिए कि सफेद पोश अभी भी कानून के पहुच से कोर्सों दूर ही दिखाए दे रहे हैं, अभी तक जिनको गिरफतार किया गया है, ये महस वो प्यादे हैं जो सामने दिखाए दे रहे हैं, लहाजा इस खेल के उन शातिरों को पकड़ना ज़रूरी है, जो खानून के साथ आख मिचौली का खेल खेल रहे हैं रुद्रपुर से शाहित खान, हल्दवानी से अमिच चौधरी, जैन टीवी, देरादू चौड़ों सब ब्रेक लिए रहें, जल दौट रहे हैं, आप बरे रहे हैं हमाई सार हर्ताली प्रदेश बने उत्राखंड पर मुक्समंत्रिनी जिताई चिंता, सक्त कदम उठाने की कही बात, हर्ताली राज्यों के लिस्ट में पहले पायदान पर हैं उत्राखंड बिवाला शुगर मिल में पराई सतर का आगास, सियम त्रिवेज सिंग रावत तिक्या शुवारम, स्पीकर प्रेम चंद अगरवाल भी रहे साथ नानी जील को बचाने के लिए राजबहुन में सेमिनार रखा हुआ हो आयोजन राज़िपाल और सियम ने यून डीपी और अनाईयच चेक कामों के कितारीफ बोले सियम जनता को हो रही है जागो नस 74 मुआफज़क होटाले मामले में डाटा इंट्री ऑपरेटर अरपन कुमार गिरफतार किसानों की भूमी का बैक डेट में 143 करने के कमभीर आरोफ प्रेशन से भी वी पूस्ता और काशिप और पुलिस के हत्ते जड़ाबा एक चोर गिरों के तीन आलोपियों को किया गया गिरतार चोर की तोरी की ग्यारा काडियां भी वहीं सब प्रेके बाद स्वागत है आपका बढ़ते हैं अगली खबर की और मसूरी में यी रिक्षा को लेकर रिक्षा यूनियन ने नगर पालिका अध्यक्ष मनमोहन सिंग से पालिका सभागार में बैठक आयो जित की बैठक में यी रिक्षा को लेकर कई मुद्धों पर चर्चाय हुई साथी बजलते हुए परिवेश को देखते हुए गोल्फ कार का भी सिद्धाव रखा गया पालका अध्यक्ष मनमोहन सिंग मन ने कहा कि अगर गोल्फ कार मसूरी में आती है तो इससे सरानियों को आनंद बैठक करके हर तरह की विवस्ता की बात की जाएगी रिक्षा यूनियन के अध्यक्ष विक्रमसी ने कहा कि अभी वे पार्टनर्शिप को लेकर कंफीज है एक बार फिर बैठक के जरिए कारपुणाली कारकारनी जो भी निने रेगी वो प्रशासन को लिखित में देंगे मसूरी में जिससे के मालोड भी सुंदर रहे और टूरिस्तों को बैठने का आनन बी उसमें आया तो सरकार भी चिंती तो हम भी चिंती तर एक लोग भी चिंती तर आज इन लोगों के बैठक की ते कि आप उसमें ड्यिसाइड कर लो कि गोल्पकार चलाणी है या एरिक्ष पर बिटन तो परदी बज़ू चाहता है पर अभी हमारे कारेकाने डिसेड़ करेगी अभी क्या होना है अभी हम लिखित में देंगे एक हमारा ठोस नीरने बनेगा उसमें सब लोग गटाही लेके जो भी देंगे जो भी परसासन देंगे या अधिक साहुजित किसी वी सुछिघ है लेकान जार निकम कि खेलाफ कांग्रिस कारकरताओं ने नीगम गेट पर पहुंच का दीगं में हो रहे है प्रिश्टाचार के при 말 करोब करने करदाहशन कि रिभी कि में गार्रशन कि में परुत मेनानि नीकामा बैए निग में हम वर्स दि serdes geogalmiddag साथी उनोंने कहा कि पधान मंत्री वारत के प्रश्टाचार को स्माप्त करना है लेकिन प्राख्षान के भाजपा सरकार होते हुए निगम में प्रिश्टाचार कुई तरह सेख्षाई चाहिए नगर निगम में कॉंग्रेस कारकरताओं ने धना प्रोशिंग किया आपको पतादें के लिडी लाइट गोटाला हाउस्टेक गोटाला पूरा कलेक्शन गोटाला विकास कारे गोटाला आजी-ाजी आजी आरूफ लगाते हुए कॉंग्रेस पार्टी के निगम निगम अल्टाओं ने कारकरताओं ने नगर निगम में लगता भरष्ट चार पर बरष्ट चार उते जारे जिसकी आज तक कोई जाच नहीं हो रहा है और हमने कई वर डियम साहब को अउगात कराया इस बात को जिसकी जाच होनी चाहिए मगर आज तक जाच नहीं हुआ जैसे LED घोटाला हो गया, इस रिक्षा घोटाला जो वाड़ो में गूमते इसमें भी घोटाला हुआ भारी मात्रा में जिसके आज तक जाच नहीं हुआ सब्सक्राइब को लागु करने को लेकर कारे पहिशकार पर रहे और विशाल धना प्रदर्शन करते हुए जुरू जिताया तार्ति वितनमान लागुनाक होने पर उर्जा लिगन के लिकारियों और कमचारियों के मोबाईल आश्राम 5 वे से बन अपने की चेताओ निथी वहीं अब मुपरिश्टी के कहना है कि अगर हमारी मांगे को सासन ना पूरा किया तो आने वाले चार जन्वरी को दरादून के गाजी पार्ट से विशाल जाली कारदियों किया जाएगा और मांगों को भी बुड़ा नहीं किया गया तो पांच जन्वरी 2018 को अनश्र कारी में हर्द्वार से शुरू होगा और रुड़की पर आके खत्म होगा चार से ले करके हमारा कारेकरम चलेगा वह हमारा 16 दिसंबर तक का कारेकरम है वह हमारा होगा उसके बाद भी यह देकर हमारी बातें नहीं सुनी जादी तो चार जन्वरी 2018 को हम गांधी पार्ट देहरादून में एक विसाल रेली करेंगे और वहां से सचवाले तक कूच करेंगे यह धर्ना परदर्शन जैसा कि आपको देख रहे हैं आज से प्राड़म नहीं है यह दिवाले से पूरू भी प्राड़म हो चुगा था हमारी जो मांगे हैं बहुत ही जैनुर मांगे हैं जिन में हमारा हिसीपी और मेट्रिक्स का मैटर है पुलिस सद्कारियों को जरूरी दिशा निर्देश दिये गए उन्होंने पुलिस सद्कारियों को निर्देश दिये कि ट्राफिक से संबंदित नियमों का हर हाल में पालन कराए जाना जाए साथी सरकारी और गैर सरकारी स्कूलों में जाकर छाथ-छात्रां को ट्रफिक के निवों का पालन करने को लेकर के जागू भी किया जाए लियार जी पूरे नावत ने बताया कि उनकी पहरी प्राध्रिक्ता लोगों को जाम से और अप्राध से निजाद दिलाना है वही कराम के पुरानी लंबित मामलों को खोलने को लेकर सम्मंधित पुलिस अधिकारियों को कड़ी दिशाने देश दिये गए हैं कि पुलिस चल से जल्द पुरानी मामलों को खोला जाए करना और आराम देश संचालन के लिए पुलिस की एक महतुपूर भूमिका है तो आज कासिपूर और माजपूर सरकिल का मैंने मिटिंग किया इसमें हम सीगरी ही शहर के जितने भी चौराहें हैं कंजेशन पॉइंट हैं बिसिकली उनको इरिक्षा बस या दूसरे गाड़ियों को वहाँ पर खड़ा होना नहीं दिया जाएगा और चौराहे इंक्रोश्मेंट मुक्त हम कराएंगे नंबर वन और जितने भी मर्जर रोड चाहे वो नेशनल हाईवेज पर हो रहे हैं या सहर के बड़े मर्गों पर जो है मर्जर रोड आ रहे हैं बहार से लेंज उनमें हम लोग जो है मर्ज रोड का जब मर्ज होता है रोड तो उससे पहले रमल स्टिप्स जो हैं बनवाने का हमरा मैंने शुजाओ दिया हैं दूसरा हर चौकी इंचार्ज और सब इंस्पेक्टर और सरकी ऑफशर सबता हमें एक बार प्रतेक विध्यालेंगों में विजिट करेगा और ट्रैफिक के बारे में बच्चों को बेसिक चीजें बताएगा अगली होर्स दारगन से जहां पर वार्ड नमबर दो में चंदन सिंग के घर में शादी की त्यारियों में पहले मिया वीवी के बीच ही विवाद हो गया जगड़ा इतना बढ़ गया कि चंदन सिंग अपना आपा खो बैठा और अपनी पत्नी को गोली मारने पर तुल गया मामरा तिल का तार उसवक्त बन गया जब चंदन सिंग ने रिवालवर को अपनी पत्नी पर तांदिया मगर शूट आउट के दोरान पत्नी तो बजगई लेकिन गोली पूगा कराने वाले पंड़ित के लग देगी गोली पंड़ित को गाल पर लगी आन्फाने में पंड़ पुलिस की टीम और परशासनी करिकारी पहुंच गये हैं उन्होंने घटना की जानकारी ले लिए हैं मौमद आरिफ हमाई साथ आरिफ क्या कुछ अपडेट आपके पास अभी क्या अस्क्तिती है जी बिल्कुल बिल्कुल हम बताएं कि सितारगंग के वाइड नमबर दो में एक शादी समारो का आयूजन बहुत जल्द परिवार में होने वाला था और सुबह पूजा अर्चना के लिए इसितारगंग के रहने वाले बालकिसन तिवारी पंडित हैं उनको बिलाया गया पूजा अर्चना प्रारम भी होच बीदी उसके बाद में परिवार के जो है दो जोनों मिए बीबी हैं जिनका म अपनी स्कॉर्ण और वहां अपने तपरी का महाल हो गया अनने फारण में अनों निकाला और अपनी बीवी को गोली माननी चाही लेकिन वो बीवी बत गहीं तो पट्टी की किराया गया अभी भी विवाद किस बात को लेके था जहां पर इतनी ज्यादा बात बढ़ दे कि अपने होने वाली जो गर में उस बात को लेकित कफी तपी में अपस में मदेश चल रहे थे और उस अप्रीष के जा रही थी तो यह जो है जो है इस को इसके बात जबना हुआ तो वहां उनों पूजा कराने के लिए पूरी खबर पर अबड़ देने के लिए इस पूरी खबर पर अब्रेट देने के लिए लिए गए वे थे उसी दोरान ने चंदन सिंग बसनाल जो बताया जा रहा है वहां पर पूस्ता के उनके द्वारा किसी कारण से वहां घर में पहुंचके गोली वगरा चलाए जो की गोली इनको लग गई है फिलाल उनको हाय सेंटर सुशिला तिवारे रेफर कर दिया गया है उनको स्पिटल है जा रही है और पूलीस की टीमें इसमें लग गई है जो जिन्होंने एक गोली चलाए उनके लिए हमने दो टीमें लगा दिया जो एरेश्टिंगल लगी है बागी टीमें पोजमिल की लिए कि अध्या दोने की गौला नदी का खनन आखिरकार डीर महीने की देरी के बाद शुरू हुआ है लालकुआ अविधायक नमीन दूंका और नहिताल के जिलादिकारी जितेंग चौधी ने पूजा अर्शना के साथ नाजल फोगत खनी कारिकाश वारव कि आपके पता देंग कि अध्या दोने की आवना चौकी तोरा पडाओ जजी पुडाओ की राज़कुआ के सभी गेटों से खनन सिर्फ कर गया जा है जानाजी में खनन के 54 लाग खन मीटर शेतरफ़ से 22 लाग घन मीटर में खनन चुगान का काम 22 में तक होगा तो है खनन में राज्य सरकार में व चुझा है आज चार गेटों को खोल दिया गया है और एक तारिकतर सभी ज्यारा गेट फुल जाएंगे और गॉला में जो खनन संबगी जितनी भी तैयारिया की जानी है वो हमारी लग तैयारिया फूरी है रास्ते बंदे रास्ते बंदे इसी मातर पूशका है लेबर भी गार्डियों की है और गार्डियों का रेजिस्टेशन वगरे सब हो गया है लेकिन जो कांटे वगरे को देखर के थोड़ा से ब्यादान आया था एक तारिकतर सभी ग्यारा गेट खोल जाएंगे मुझे उमीद है पिछले बार दिसंबर में बॉला प्रार्रम की जाईगी इसवार तक में 20 दिन पहले हम प्रारम कर रहे हैं और हाई कोट के कारण भी 20-25 दिन पिछले वर्स ब्यादान रहा था ऐसी बर उमीद है कि कोई ब्यादान नहीं आएगा और जो लक्ष है जो राजिस्की प्राफ्टी है वो अपने राख्रीं करते हैं हम सिस्टेमेटिक द आज मैं चार केटों को खूल दिया गया है कि दर विकास नगर की यहुना नदी में अवायत खननने का नाम नहीं ले रहा है इसती ही है कि माफिया बेखौफ होकर नदी में देर रात से मूंबाय सुबा तक आपको रादे हावायत खननन में बिटे हुए हैं फिलाल प्रसास के लिए नदेश कर दिये हैं इस्रिम शाब ने भी कर दिये कि वह हमारी करने अपने असि अकाफ तार कर रहें आप पलिसके ओ करते होग्ना ठावाई करते के पास से चेहिं के दरान ग्रतार किया पुष्टाश करने पर इनकी दरा सही जनकार नहीं देंगे जाने पर पुलिस को शक्ख हुआ और इसे क्राइफिक पुष्टाच करने पर इनोंने अरियाए और अन्य बाइक के चोड़ी कि जाने की बादा चुबूदिया आपको उता अपर देख सकते हैं कि तीन बाइक चोड जो है पक्रे गया है कुल इनके पास से ग्यारा बाइक जो है वह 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 वाहन चोरी को रोखने के लिए और चोरी वहनों को पकड़ दख़ड के लिए जो हमारी टीम बनाई गई थी इनके दोरा एक गैंग को ट्रेस किया गया चेक के दोरान पूच्टाच में इस गैंग के दौरा बताया गया कि इनके दोरा्य ग्यार्व मोटर साइकल हैं जो चोरी की गई थी वो बरामत करवाई है जिसमें से 3 काशी पर ठाना चेत्र की हैं और 2 ओई ठाना चेत्र की … अन्यच है वहOTHER इनके दोरा दिल्ली एंसी आर चेत् भी पकड़ा है जो फिर आगे उसको गाडियों को बेचता था दो लोगों के और नाम आए हैं दीपक और फुरकान मोटा अभी उनकी तलास जा रही है और इन्वेस्टिकेशन में उनसे भी पूछताच की जाएगी पकड़े जाने के बाद कि अन्य कितने वहन इनके द्वारा बेचे गए हैं यह बहुत अच्छा गैंग है और इस गैंग की खास बाद यह है कि यह बुलेट भी चोरी करते थे हमारी जो हाल के पंदरा दिनों में दो मोड़सागी लें बुलेट काशिपूर्थाना से चोरी हुई थी वो दोनों भी हमारे टीम गदरफूर पुलिस ने रईवार देररात बेशकीमती लकड़ी से भरा डी सीम पकड़ा है पॉलिस ने दो वन तसकरों को इपकड़ा है और उनके वहां को भी जख्त कर लिया आपको बता दें कि जंगलों से आए दिन वन इभाक को लकड़ी तसकर की मिली भगट से बेशकीमती लकड़ी की शिकाय लिए आते हैं उन पर कोई कारवाई क्यों नहीं की जाती है कल देव रात गश्ट के दौरान पुलिस ने बेश्किम्ति ये पचास कुंटल खैर की लकड़ी की तसक्री के आरोप में दो वंतसकरों को पकड़ा और बीसेम भी जब्द की अलाकि एक वंतसकर फरार हो गया जो की कलकती का रहने वाला है उसी के दौरा एक ख्याय चूरी करके इन लोगों को दिया जाना पूरे मामले में बगदमा दर्श कर लिया गया है और जो वागवाद में उसकी विरफ्दरी के प्यास की जा है खटिवा में सो बेड़ों का नागरिक अस्पताल के शुरूआत हो चुकी है जिसको लेकर मरीज और अस्थाईन लोग दोनों ही में खुश का माहौल है लंबे समय से त्यार अस्पताल में जहां आज डॉक्टरों ने अपने नए चैंबर में बैठके मरीजों का अप्चाई शुरू कर दिया है अस्थानी लोग का कहना है कि छेतर के सबसे बड़े सरकारी नागरिक अस्पताल शुरू होने की खुशी जाहिर की गई साथ ही लोगों ने भी बताया कि अस्पताल को आने जाने वाला रास्ता अतिक्रमर की चपेट में है जिसको पशासन को गंफीर्टा से लेना चाहिए वहीं अस्पताल की चिकिस्ता दिकारी ने भी नए अस्पताल के रास्ते के बारे में चिंतादक की इस्पिताल में इलाज कराने वाले मरीजों है कि एस्पिताल खुलने से आम लोगों को काफी पाइदा मिलेगा परेशानिया तो अभी बहार सही एंट्रेंज से ही शुरू हो गई है क्योंकि यहां पर सड़क बहुत चोटी है अब लोगों अपनी से आपने से अधिकाल दिए उस लोगों ने तोड़ दिया और आभी कुछ लोग की सिर्णी आभी भाहा निकलिये गोपेश्वर में चलने वाले तीन दिवसी शरदोस्तों में लेके आज दूसरे दिन इस्कूली बच्चों और महिलाओं द्वारा रंगा-रंग प्रस्तोती दी गई वहीं लोग गायक गजिंद राणा के गीतों पर भी लोग खूब जूमें केदादनात विधायक मनोजनावत भी इसमें शामिल हुए मनोजनावत ने बताया कि गोपेश्वर काफी संदर जगा है किदार नात विधायक ने ये भी बताया कि नगरपालिका ने यहां पर काफी अच्छी गोस्था थी सुच भारत अभियान पर भी नगरपालिका का काफी जोर रहा है तो तीन दिनों तक ये आपको बता दें कारेकरम चलेगा शरदोस्तों का अगास कर दिया गया है गीर संगीत के साथ तो गी संगीत के साथ सरदोस्तों का आगाज हो चुका है आगाज इतना सांदार है उम्मीद करते हैं तीन दिनों तक आसपास के लोग इस इले का कारेकरम का लोत बठाएंगे बड़ी संख्या में लोग वहाँ पर पहुंच रहे है उत्राखन लाइब में फिलार इतना है लेकिन तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहे हैं जैन टीवी के साथ नमस्कार